वेलकम बेक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब आप सब अच्छी ही होंगी आज मैं बात करने जा रहे हूं हलकी बालों के बारे में गाइस हम पालर जाग कर अपने बालों को कटिंग तो करा लेते हैं पर हमको यह नहीं समझ आता कि इनको स्टाइल कैसे करें प्रॉब्लम तो ज मैं स्टाइयल करें अपने रलकcingेवल्डょ कर रही हूं से हलका सफ सीरूम कर मैं अपने बालोंपर लगाओंगी कभी भी सीरं गाइस अपने बालों की जडों में मत लगाइं сп Si guys हमारी हलकेवल्डरों में कटिंग भी होती लिए actory तो हमें पत्ता ही नहीं चलता गे हमारी क्टिंग है निया हम कलोत के हमाइन यहां मैं अपने बालों को तो बागों में पश्ति एट वज्ज़र निए पहले में अपने बालों को कॉम कर लूद फृजर जरु हैं अपने इलघा नहीं को सीधा कर रही है अ अब मुझे चाहिए हेर स्टेटनर स्टेटनर को मैं आन कर रही हूँ स्टेटनर यूज़ करने से पहले आपको सीरम जरूर यूज़ करना है अगर आपके पास सीरम नहीं है तो अलोविरा जैल यूज़ कीजिए नहीं तो आपके बाल डैमिज हो सकते हैं पहले में जो मेरे बालो की फर्स्ट स्टेप है मैं उसको ले रही हूँ और अब मैं स्टेटनर से सीधे करते वे बाल हलका सा राउंड गुमाते वे स्टेटनर को निकाल लोगी फिर वापस दूसरी स्टेप को भी मैं ऐसे ही कर रही हूँ आप सोच रहोंगे गाईस मैंने स्टेटनर को आगे सी क्यों पकड़ा हैं क्योंकि मैं बालों को कभी भी बिल्कुल सिधा नहीं रखती हाल कासा गुमाते वे बालों को स्टाइल करती हूं और आगे से मैं हमेशा इसलिए पगड़ती हूं बालों में प्रेसिंग बहुत अच्छे से हो जाती है और बहुत चल्दी हो जाती है अब मैं अपने पूरे बालों को लेकर वापस उसी तरह गुमाकते वे श्टनेटनर को निकाल लूगी और जहां से भी मुझे लगेगा कि बालों की शेप यहां से अभी ठीक नहीं है तो मैं वापस उसको वहां से शेप दूगी आपको मेरे वालों में अंतर दिख रहा होगा गाईज किस तरह स्टाइल मैंने किये हैं अपने बाल अब हम दूसरी साइड भी सेम ऐसे ही करेंगे अगर हम अपने बालों को पुरी तरह स्टेट रखते हैं गाईज तो हमारी बाल और ज़्यादा हलके लगते हैं और हम जब कुछ इस तरह अपने बालों को स्टाइल करते हैं गाईज तो हमारे हलके वालों में हैवी लुक आता है कर दो दो में जब करते हैं प्रादी तरह करते हैं प्रादी ट्साहर अपना है क्शना है झालों में चार अपना है रखते हैं आप देख सकते हैं मेरे हलके वालों में कितना प्यारा लोक आया है और अगर आप लोंग टाइम के लिए अपने वालों को ऐसे ही रखना चाहते हैं तो हेर इस्प्रे का यूज़ करें एक बात और कहना चाहूंगी गाइस मैं आपको आप जितना हो सके इस्टेटर का यूज़ कम से कम करें आप इस तरह हाव बालों में भी क्लैचर लगा सकते हैं और अगर आप इस्टेटनर का यूज़ नहीं करते हैं तो आप कुछ इस तरह से अपने बालों को राउंड गुमाते भी क्लैचर लगाईए और तीन चार घंटे इसी तरह अपने बालों को रहने दीजिए उसके बाद आप बाल खोलोगे तो आपको जैसे अभी मैंने इस्टेटनर से बाल डिस्टाइल किये आपको ऐसे ही बाल मिल जाएंगे तो यह था गाईज मेरा हेर्स्टाइल अगर आपको कुछ भी समझ में आया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूले मिलती हूँ अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक की लिए बाबाई